पार्ट टू की शुरुआत होती है नियॉक सिटी से जहांपे कैंग के वारियर्स नियॉक सिटी पे हमला बोल देते हैं और तभी वहाँ पे शील्ड और उसकी आर्मी आ जाती है जिसके बाद में वो कैंग के सोल्जर्स को रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन तभी शील्ड का एक एजेंट निक फ्यूरी से कहता है कि कैंग की आर्मी ने हमें चार ओर से घेर लिया है और हमारे सारे सुरक्षा कावज भी तूट चुके हैं और तभी दूसरा एजेंट कहता है कि यह हमला बस नुई-York में ही नहीं पूरे दुनिया पे हो रहा है और तभी निक फ्यूरी काल भी आके तोड़ फोड मचाना चालू कर देता है और इसी तरीके से आंट मैन अपने आर्मी के साथ आ जाता है और उन रोबोर्ट पे अटाक करना स्टार्ट कर देता है तभी दूसरी साइड होकाय कहता है कि मुझे तो अभी तक पता ही नहीं चला कि यह हमला कौन और कि इस वज़ा से कर रहा है तभी ब्लैक मैंथर बताता है कि इस तकनीक को देखके ऐसा ही लग रहा है कि यह कैंग का ही है जिसके बाद में आउटर स्पेस में हमें कैंग की स्पेस शिप दिखाय जाती है और उसका सोल्जर कहता है कि नुई यॉक सिटी पे हमला हो चुका है ज वहीं दूसरी साइड निक फ्यूरी भी अपने हैली केरियर से कैंग के रोबोट को रोकनी की कोशिश करता है लेकिन तभी कैंग के रोबोट निक फ्यूरी के हैली केरियर के और आगे बढ़ते हैं लेकिन तभी वहाँ पे आरन मैन आके अपने फूल एनरजी का यूस करता ह और उन सारी रोबोट्स को मार गिराता है और तभी निक फ्यूरी गुसे में कहता है कि आखिर में अब तक कहा आते तुम जहांपे आरेन मैं कहता है सॉरी बॉस ट्राफिक में फसा हुआ था और निक फ्यूरी से कहता है कि इन रोबोट्स का निसाना हैली कैरियर ही है तो तुम यहाँ से निकलो हम Avengers मिलके इन रोबोट्स को रोख लेंगे जिसके बाद में वहाँ पे थौर आ जाता है और रोबोट्स को तोड़ने लगता है और Iron Man से कहता है पर उसे नहीं पता कि उससे जादा रोबोट्स मैं तोड़ चुका हूँ तभी Iron Man कहता है कि इस लड़ाई को लेके थोड़ा सीरियस हो जाओ जिसके बाद में Iron Man कैंग के रोबोट्स को स्कैन करना स्टार्ट कर देता है जिसके बाद में कैंग का एक बहुत बड़ा होलोग्राम बनता है और वो Iron Man से कहता है कि तुम्हें क्या लगा था कि ये लड़ाई खतम हो गई है अब मैं इस पूरी दुनिया पे राज करूँगा और तुम्हारी दुनिया को और भी ज़्यादा ताकतवर बना दूँगा और Avengers पे असली हमला तो अब होगा कैंग के इत्ता ही कहने के बाद में Avengers ने जितने भी रोबोटों को तोड़ा हुआ होता है वो एक बार वापस से खड़े हो जाते हैं और उनके उपर में अटाक करना स्टार्ट कर देते हैं और पूरी Avengers टीम एक बार फिर से कैंग के रोबोटों का सामना करना स्टार्ट कर देते हैं लेकिन तभी वहाँ पे वास एक क्वेन जेट लेके आ जाती है और उनके उपर में अटेक करना स्टार्ट कर देती है जिसके बाद में हल्क, थॉर एन वास, कैंग के रोबोट्स का सामना करते हैं वहीं पे दूसरी साइड आयरेन मैन, कैप्टन अमेरिका, ब्लाक पैंथर एन आंट मैन अपने बेस पे चले जाते हैं जहाँ पे निक फ्योरी उन्हें बताता है कि यह हमला बस नियॉक सीटी पे ही नहीं पूरी दुनिया पर हो रहा है जहाँ पे एक स्क्रीन पे दिखाया जाता है कि वकांडा की उपर में भी हमला हो रहा है जिसके बाद में कैप्टन अमेरिका ब्लाक पैंथर से कहता है कि तुम्हारे देश्वासियों को तुम्हारी जरूरत है और तुम यहां से जा सकते हो जिसके बाद में आइरन मैंटन के उपर में चिला के कहता है कि पहले इसके लिए हम सब की सहमती चाहिए पर आंट मैन और कैप्टन अमेरिका का रियक्शन देखे ब्लाक पैंथर को जाने के लिए कह देता है जिसके बाद में Black Panther वहाँ से चला जाता है वकांडा को वचाने के लिए और दूसरी साइड Captain Iron Man को कहते हैं कि हम सब कैंग के रोबोट को रोकनी की पूरी कोशिश करेंगे तुम्हें जादा से जादा टाइम मिलेगा और अब तुम्हारा काम बस इतना है कि कैंग के ठिकाने का पता लगाओ जिसके बाद में Iron Man Ant Man से कहता है कि मुझे इनकी बाद से नफरत होती है वो भी तब जब ये सही होते हैं जिसके बाद में Iron Man को उसके काम के लिए गुट लग बोलता है और वो वहाँ से कट जाता है और वहीं पे दूसरी साइड हम देखते हैं कि होकाई एन हलक कैंक के रोबोट्स को मजे में तोड रहे होते हैं और तबी हलक होकाई से कहता है कि थौर मुझसे ज़्यादा पावरफुल खुद को समझता है जबकि उससे ज़्यादा रोबोट्स तो मैं तोड चुका हूँ और तबी होकाई हसते हुए कहता है कि तुम दोनों आपस में बेवजा ही लड़ा करते हो जबकि तुम दोनों से ज़्यादा रोबोट्स मैंने तोड़ गिराए। होकाई के इतना ही कहने के बाद में वहाँ पे कैंके और भी ज़्यादा रोबोट्स आ जाते हैं और तभी होकाई हल्क से हसते हुए कहता है कि तुम जाके आराम करो इनसे होकाई के इतना ही कहने के बाद में वह रोबोट्स आपस में जुड़ जाते हैं और एक जाइंट रोबोट्स में ट्रांस्वाम हो जाते हैं उस जाइंट रोबोट्स को देख के होकाई की फट जाती है लेकिन जैसे ही वह उस पे अटैक करने जाता है वो जाइंट दुनिया भर के सैटलाइट से कनेक्ट होके कैंग दो कॉंकरर को ढूनने की कोशिश करता है पर वो अभी तक सक्सेस नहीं होता और यही बात वो आंट मैन को बताता है जिसके बाद में पूरी अविंजर्स टीम काफी ज़दा परिशान हो जाती है वहीं दूसरी साइट हमें देखने को मिलता है कि कैप्टन अमेरिका वी यॉक में हो रहे अटैक और तबाही को देखे सीरिस हो जाते हैं और कहते हैं कि ये बस हमला नहीं ये एक युद्ध है और अगर हमें इसे जीतना है तो हमारे पास भी एक आर्मी होनी चाहिए जहां पर वास्प कहती है कि मुझे पता है कि हमें आर्मी कहा मिलेगी और इतना कहने के बाद में वास्प उन सब को लेके निगिटिब जोन में आ जाती है और वहाँ पर Captain America, Ultron की आर्मी को देखते हैं जिसके बाद में Ant Man को काफी समझाने के बाद में वो Ultron के प्रोग्रामिंग को चेंज करके उसे हिंसा सिखाता है और दूसरी साइड हमें दिखाये जाता है कि Hulk and Thor Kang के रोबोट से बुरी तरीके से मार खा रहे होते हैं तभी वहाँ पर Ultron की आर्मी आ जाती है और Kang के रोबोट से उपर में अटाक करना चालू कर देती है जहाँ पर अब एक साइड Kang की रोबोट वर्सिज अल्टरॉन की रोबोट से में फाइट होती है वही पर दूसरी साइड Ant Man एनवास चुपके से उस स्पेस्शिप के अंदर में घुषने की कोशिश करते हैं जहाँ से वो सारे रोबोट सा रहे होते हैं पर तभी उस स्पेस्शिप के लेजर बीम से क्वेंजेट पूरी तरीके से तबाह हो जाता है बटा Ant Man एनवास उससे बच जाते हैं खुद के साइस को स्ट्रिंग करने के बाद में उस स्पेस्शिप के अंदर में घुष जाते हैं और वो देखते हैं कि कैंग का एक सिपाही उन सारी रोबोट को भेज रहा होता है तभी वास अपने लेजर बीम की हल्प से उस सोलजर को मार गिराती है जिसके बाद में आंट में कहता है कि यहाँ पे ऐसा कोई बटन जरूर होगा जिससे ये लोग टाइम लाइन से डिसकनेक्ट हो जाएं आंट में वो फंक्शन या बटन धूनी रहा होता है कि तभी वास उस पूरे मदर बोट को ही तबाह कर देती है जिसके बाद में वो टाइम लाइन से डिसकनेक्ट हो जाते हैं डिसकनेक्ट होने के बाद में वो स्पेस्शिप और उससे छोड़े हुए रोबोट अपने आप ही गायब हो जाते है और इस सकस के बाद में आंट मैन पूरे Avengers की टीम को ये बात बता देता है कि इन सब को रोका कैसे जा सकता है जिसके बाद में सारे Avengers एक-एक स्पेशिप में घुसने के बाद में उसके Motherboard को तोड़ के उसे timeline से disconnect कर दे रहे थे और वो सारे स्पेशिप टाइम लाइन से डिसकनेक्ट होने के बाद में अपने अपने अरिजिनल टाइम लाइन में पहुँच जाते हैं। आनिली एवेंजर्स को बताता है कि आखिरकार उसने कैंके ठिकाने को ढूनी लिया है और इसी के साथ इस एपसोड का एंडिंग हो जाता है।